Hi friends, welcome है हमारे यूट्यूब चैनल्स पे। आज हम बात करेंगे यहाँ पर कृषि से संबंधित महत्वपूर्ण क्रांतियाँ। ये हमारा टेस्ट नंबर सिक्स है। इसके पहले हमारे टेस्ट फाइव तक आ चुके हैं। अगर चैनल पे नहीं इसे सब्सक्राइब करके सभी टेस्ट सॉल्व कर सकते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, अक्सर जनरली यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है। ये क्वेश्चन सभी एग्जाम्स के लिए, जितने भी competitive Exams होते हैं, all state PCS, police, army, railway, NTPC, group D, SSC, IB, ACO, staff nurse, all state जितने भी Nursing Exams होते हैं, एन एन एनएचएम, उसमें क्या होता है, एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिए जाते हैं। मोस्टली काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे ये क्वेश्चन, आप देख लें। जितने भी एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए जीके से यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर। अगर आपको आंसर आता हो तो आप बता सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, और अपना आप टेस्ट का भी जांच कर सकते हैं आपने कैसे तैयारी की है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर। भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? Who is called the father of the green revolution in India? क्या होगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। According to option M S Swaminathan को कहा जाता है। भारत में जो हरित क्रांति का पिता या जनक कहा जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। एनसीएल नर्सिंग स्टाफ में पूछा गया है, आर्मी में, एसएससी में कई बार, पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछा जा चुका है क्वेश्चन, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, तो हरित क्रांति का जो जनक कहा जाता है भारत में, ठीक है, तो किसे कहा जाता है? एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। ओके, यहाँ पर देख लें, उनसे रिलेटेड कई तत्व दिए गए हैं। एम एस स्वामीनाथन का पूरा नाम ये मेंशन है, यहाँ पढ़ लें। ये लिखा है मोनकोबू सवासियन स्वामीनाथन, इसलिए काफ़ी टफ होता है तो इसलिए शॉर्ट में याद रखते हैं और यही ऑप्शन में दिया जाता है M S Swaminathan. Okay, public service commission में ये पूछा जा सकता है कि इनका पूरा नाम क्या होता है। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है मोनकोबू सवासियन स्वामीनाथन, ये उनका पूरा नाम होता है। अब यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट मेंशन है, प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के काल में, इनकी जो प्रधानमंत्री का जो पीरियड था इंदिरा गांधी काल में 1966 से 1977 था, ये इनका टाइम था। ठीक है, इसी समय क्या हुआ था, हरित क्रांति में काफ़ी बदलाव आए थे और काफ़ी ज़्यादा सुधार हुआ था इन्हीं के काल में। किसके काल में? इंदिरा गांधी के काल में। ओके, जब ये प्रधानमंत्री थी। अब एक बात समझे, हरित क्रांति का संबंध किससे? ये कृषि से संबंधित है। कृषि की उत्पादकता एवं तकनीकी सुधार एवं कृषि उत्पादकता में वृद्धि से संबंधित है। आपको इतनी बात ध्यान रखना है, हरित क्रांति किससे संबंधित है? कृषि उत्पादन से संबंधित है। कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है ये। ओके, क्वेश्चन नंबर है टू, क्वेश्चन नंबर टू पढ़ लें, मिलता जुलता काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट करता है। ओके, विश्व में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? Who is the consider the father of the green revolution in the world? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या? नॉर्मन ई बोरलाग को कहा जाता है। विश्व में या वर्ल्ड में हरित क्रांति का जनक। अभी तो हम ऊपर बात कर रहे थे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया और पहला जो दूसरे नंबर पर क्वेश्चन दिया गया ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया। 2008 में ये पूछा गया था आईईएस एग्जाम्स में।
वैसे क्वेश्चन कोई भी किसी भी एग्जाम्स में आ सकता है, ठीक है, क्योंकि जीके सिलेबस काफ़ी होता है, इसलिए इंपॉर्टेंट के हिसाब से हमने जो भी इंपॉर्टेंट होते हैं अक्सर जनरली पूछे जाते हैं, वही क्वेश्चन हमने यहाँ सेलेक्ट किए हैं। विश्व में जो हरित क्रांति का जनक कहा जाता है, ऑप्शन सी है नॉर्मन ई बोरलाग को कहा जाता है। भारत में बात करेंगे तो एम एस स्वामीनाथन, ये इंडिया में, कहाँ? इंडिया में या भारत में एम एस स्वामीनाथन। जब बात करेंगे कि विश्व में किसे कहा जाता है तो नॉर्मन ई बोरलाग को कहा जाता है। और जो आईएएस में पूछा गया था 2008 में, 2008 में ये पूछा गया था नॉर्मन ई बोरलाग का संबंध किस देश से है, ये यूएसए से, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से, मतलब ये अमेरिका से संबंधित हैं। ओके, इन्हें विश्व में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है, green revolution father of the in the world. Okay, किसे? नॉर्मन ई बो, नॉर्मन ई बोरलाग को। जब भारत की बात करेंगे तो एम एस स्वामीनाथन आंसर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर question number three. Question number three आप पढ़ लें, यहाँ पर क्रांतियाँ दी गई हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री पे दिया गया है रजत क्रांति किससे संबंधित है, with whom is the silver revolution related, किससे संबंधित है? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अंडा उत्पादन से संबंधित है या एग्स प्रोडक्शन से रिलेटेड है। किससे? रजत क्रांति, इसी को इंग्लिश में सिल्वर रिवोल्यूशन के नाम से जाना जाता है। It is related to the terms eggs production. Okay, यहाँ पर आप देख लें अंडा उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आप पढ़ लें, अपना आंसर बताएं। यहाँ से आपकी प्रैक्टिस हो जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस किया करें। रजत फाइबर क्रांति ऊपर पूछा गया था क्वेश्चन थ्री पे, रजत क्रांति केवल पूछा गया था, अब यहाँ पर पूछा गया रजत फाइबर क्रांति किससे संबंधित है। पढ़ लें आप क्वेश्चन को अच्छे से, फिर अपना आंसर बताएं। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। क्या? कपास उत्पादन से संबंधित है। जब फाइबर की बात करेंगे तो कपास के बारे में बात करें, रजत फाइबर, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जाता है जब कि रजत क्रांति, तब बताएंगे आप अंडा उत्पादन से, एग्स प्रोडक्शन से। जब क्वेश्चन में पूछा जाए रजत फाइबर क्रांति किससे संबंधित है, तब आप बताएंगे कपास उत्पादन से, प्रोडक्शन ऑफ द कॉटन, इससे प्रोडक्शन ऑफ द कॉटन से रिलेटेड है। इधर, आ, कौन सा टर्म्स? फाइबर रिवोल्यूशन, ठीक है। तो ये सिल्वर फाइबर रिवोल्यूशन पूछा जाएगा, silver fibre revolution related to the terms of the production of the cotton. Okay, next है फाइव नंबर, ये लिखा है गोल्डन क्रांति किससे संबंधित है, with whom is the golden revolution related. पढ़ लें क्वेश्चन को अच्छे से, किससे संबंधित है? राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। ये किससे संबंधित है? बागवानी विकास से, फल उत्पादन से। बहुत पूछा जाता है, कई बार आर्मी में, एसएससी में और भी कई एग्जाम्स में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। ये जो गोल्डन क्रांति था इसी को हिंदी में स्वर्ण क्रांति कहा जाता है। क्या? स्वर्ण क्रांति। तो ध्यान रखें, सुनहरी क्रांति भी कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है और कई बार स्वर्ण क्रांति या कई बार पूछा जाता है गोल्डन क्रांति। तो ये तीनों वर्ड एक ही हैं, ठीक है। ये इनका हिंदी रूपांतरण लिखा है। तो ये फल उत्पादन से, शहद उत्पादन से, बागवानी विकास से संबंधित है। बागवानी विकास का मतलब होता है हॉर्टिकल्चर से। किससे? हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड है। Fruit production and honey production and horticulture development. Okay, horticulture के डेवलपमेंट से संबंधित है। कौन सी क्रांति? स्वर्ण क्रांति कहें, सुनहरी क्रांति कहें या गोल्डन क्रांति कहें, ये तीनों को एक ही टर्म्स में डिफाइन किया है, ठीक है। हिंदी में ये मेंशन है यहाँ पर, इस तरह भी पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सिक्स पढ़ लें आप, अपना आंसर बताएं। गोल्डन फाइबर क्रांति किससे संबंधित है? With whom is the golden fibre revolution related. अब यहाँ पर गोल्डन फाइबर की बात की गई है। क्वेश्चन में डिफरेंस जो भी है कंपेरिजन के हिसाब से हम यहाँ पर पढ़ा रहे हैं ताकि आपका कंफ्यूजन क्लियर हो जाए, ठीक है। क्योंकि मोस्टली क्या होता है स्टूडेंट में डाउट होता है, इसलिए हमने यहाँ पर कंपेरिजन से क्वेश्चन किए। एक उसी से रिलेटेड ऊपर होगा, उसी का एंटी नीचे होगा, ठीक है, रिलेटेड टू टू। ओके, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये दिया गया गोल्डन फाइबर, ऊपर तक गोल्डन क्रांति, यहाँ पर गोल्डन फाइबर, ये किससे संबंधित है? ये ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, जूट उत्पादन से, जूट प्रोडक्शन से संबंधित है। गोल्डन जब फाइबर लग जाए तो आप बताएंगे इसे जूट उत्पादन से या जूट प्रोडक्शन से रिलेटेड है गोल्डन फाइबर। जब गोल्डन क्रांति आएगा तो आपको पता है स्वर्ण क्रांति, सुनहरी क्रांति, फल उत्पादन, शहद उत्पादन और बागवानी विकास से। यहाँ पर देख लें, ये लिखा है सिल्वर रिवोल्यूशन, ये लिखा है सिल्वर फाइबर रिवोल्यूशन, ये कॉटन से संबंधित है, और गोल्डन फाइबर रिवोल्यूशन ये किससे संबंधित है? ये लिखा है जूट प्रोडक्शन से। जब कोई गोल्डन रिवोल्यूशन पूछा जाए तब आप बताएंगे फल से, फ्रूट से, इससे संबंधित है, ठीक है। इन चीज़ों पे ध्यान दें आप काफ़ी सारा। ओके, सिल्वर फाइबर, ये लिखा है फाइबर रिवोल्यूशन, ये सिल्वर दिया गया, ये गोल्डन दिया गया। सिल्वर किससे होगा? कॉटन से रिलेटेड होगा, और गोल्डन फाइबर किससे होगा? जूट से रिलेटेड होगा। दोनों में एक वर्ड मेंशन है फाइबर, ठीक है, लेकिन सिल्वर ये लिखा है चांदी, ये लिखा है सोना, ठीक है। इस तरह आप थोड़ा समझ सकते हैं अपने हिसाब से। गोल्डन क्रांति फल उत्पादन से और गोल्डन फाइबर जूट उत्पादन से। ओके, क्वेश्चन है यहाँ पर सेवन, पढ़ लें आप अपनी स्क्रीन पर और अपना आंसर बताएं। गेस किया करें आपके आंसर क्या है। ओके, हमारे उत्तर देने से पहले आप अपना उत्तर दे दिया करें ताकि आपके अंदर एक चेष्टा पैदा होगी। Okay, question number seven, grey क्रांति किससे संबंधित है? What is the grey revolution related. ये सभी क्वेश्चन जो भी पूछे गए हैं बहुत बार वही सिलेक्ट किए हैं। किससे संबंधित है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। खाद उत्पादन से, उर्वरक उत्पादन से, सीमेंट उत्पादन से। जो ग्रे क्रांति होती है, ग्रे रिवोल्यूशन किससे संबंधित है? इसे भूरी क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। किस क्रांति के नाम से? भूरी क्रांति के नाम से। कई बार पूछा गया है भूरी क्रांति किससे संबंधित है। एसएससी में तो बहुत बार आता है, आर्मी में। ये उर्वरक उत्पादन से संबंधित है। ओके, यहाँ पर आप देख लें इन सब चीज़ों से ये भूरी, ये ग्रे क्रांति रिलेटेड। ओके, खाद उत्पादन, उर्वरक उत्पादन, ऊन उत्पादन, किससे? ऊन उत्पादन भी होता है ग्रे क्रांति में, ग्रे इसमें ग्रे रिवोल्यूशन में। ओके, सीमेंट उत्पादन से। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर एट, गुलाबी क्रांति किससे संबंधित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पिंक रिवोल्यूशन किससे संबंधित है भाई? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, मछली उत्पादन से, झींगा मछली उत्पादन से। ऑप्शन में इसी तरह दिया जाता है झींगा मछली के उत्पादन से। मछली उत्पादन नहीं कहेंगे, ठीक है, मछली उत्पादन के लिए दूसरी क्रांति होती है उसे ब्लू क्रांति कहा जाता है, नील क्रांति। जब बात करेंगे गुलाबी क्रांति तब आप बताएंगे झींगा मछली उत्पादन से। कौन से उत्पादन? झींगा मछली। एक मछली का टाइप्स होता है, the types of the fish, इससे रिलेटेड टू द झींगा मछली प्रोडक्शन। ओके, तो आपको ध्यान रखना है गुलाबी क्रांति संबंधित है झींगा मछली के उत्पादन से। जब मछली के उत्पादन की बात करेंगे तब आप बताएंगे ब्लू क्रांति या नीली क्रांति। ओके, यहाँ पर देख लें किससे किससे संबंधित होता है ये। ये जो गुलाबी क्रांति होती है गुलाब से संबंधित नहीं होती, ये बात ध्यान रखना, क्योंकि आप मिलता जुलता आंसर मार्क कर सकते हैं, इसलिए आप सही आंसर मार्क करें। झींगा उत्पादन, ये झींगा मछली का उत्पादन होता है, औषधि का उत्पादन होता है, प्याज का उत्पादन होता है। किसमें? गुलाबी क्रांति में। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है जो औषधि का उत्पादन होता है वो किस क्रांति में किया जाता है या किससे रिलेटेड है, तो ये गुलाबी क्रांति से रिलेटेड है या प्याज के उत्पादन से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर नाइन, आपकी स्क्रीन पर ये रहा क्वेश्चन, बताएं अपना आंसर। लाल क्रांति किससे संबंधित है? With whom is the red revolution related, किससे संबंधित है? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, मांस उत्पादन से, टमाटर उत्पादन से, the production of the meat and the tomato. Okay, ये रेड रिवोल्यूशन या लाल क्रांति संबंधित है मांस उत्पादन से या टमाटर उत्पादन से, tomato production and the meat production. कभी-कभी ये आपको दोनों नहीं दिए जाएंगे, हमने दोनों सेलेक्ट किए हैं, आपसे एकदम एक पूछ लिया जाएगा ये मांस उत्पादन से संबंधित है या टम या कोई भी और दे देगा ऑप्शन में, ठीक है। यहाँ पर हमने दोनों सेलेक्ट किए हैं तो दोनों में से कोई एक आपको सिंगल भी मिल सकता है इन एग्जाम्स। ओके, तो ध्यान रखना है दोनों होते हैं। क्वेश्चन नंबर है टेन, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? What is the white revolution related to, किससे संबंधित है? काफ़ी सिंपल है लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार ये एनएचएम में भी पूछा जा चुका है Nursing Exams में। ऑप्शन भी इसका राइट आंसर होगा, मिल्क प्रोडक्शन से, दूध उत्पादन से श्वेत क्रांति संबंधित है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम्स में, कि जो श्वेत क्रांति के जनक है ना, व्हाइट रिवोल्यूशन के जो फादर हैं, किसे कंसीडर किया जाता है? डॉक्टर वर्गीज कुरियन को कंसीडर किया जाता है। और एक क्वेश्चन और बनता है, जो ऑपरेशन फ्लड है ये किससे संबंधित है? इसकी शुरुआत इंडिया में 1970 में हुई थी, 1970 में। ये भी दूध उत्पादन से संबंधित है। कौन सा? ऑपरेशन फ्लड की जो शुरुआत हुई थी 1970 में हुई थी। ये पीसीएस में पूछा जा चुका है क्वेश्चन। और जो ऑपरेशन फ्लड है ये किससे रिलेटेड है? ये भी दूध उत्पादन से रिलेटेड है, क्योंकि जो श्वेत क्रांति है, व्हाइट रिवोल्यूशन है, इसी को बढ़ावा देने के लिए ऑपरेशन फ्लड स्टार्ट किया गया था। Okay, started in 1970। Okay, question number है यहाँ पर 11। क्वेश्चन नंबर आप 11 पढ़ लें और अपना आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर 11, काली क्रांति किससे संबंधित है? With whom is the Kali revolution या ब्लैक रिवोल्यूशन लिख के आता है एग्जाम्स में, ठीक है। तो काली क्रांति जो भी हिंदी से समझ लें, ऑप्शन भी इसका राइट आंसर होगा। ये पेट्रोलियम उत्पादन से संबंधित है, ना कि कोयले के उत्पादन से, ठीक है। पेट्रोलियम उत्पादन से कौन सी क्रांति संबंधित है? एक क्वेश्चन जैसे बनता है या कभी-कभी दिया जाता है ऑप्शन में, एक बार दिया गया था रेलवे में कि खनिज उत्पादन से कौन सी क्रांति संबंधित है, तब आंसर था काली क्रांति, ठीक है। काली क्रांति किससे संबंधित है? खनिज उत्पादन से। और एक पेट्रोलियम एक प्रकार का क्या है? खनिज है, तो ध्यान रखना ये बात।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बादामी क्रांति किससे संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये काफ़ी एग्जाम्स में पूछा जाता है क्वेश्चन है और काफ़ी रिलेबल क्वेश्चन है, मोस्टली जो अकर्स होता है इन द एग्जाम्स. बादामी क्रांति किससे संबंधित है? ऑप्शन ए मसाला उत्पादन से संबंधित है। Production of the spices, production of the spices मसाला उत्पादन से संबंधित है। आप इसे लिख लें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सभी। क्वेश्चन है यहाँ पर थर्टीन, तेरह नंबर, हरित क्रांति किससे संबंधित है? गेस करिए अपना answer, with whom is the green revolution related. Option A इसका राइट आंसर होगा, ये लिखा है खाद्य उत्पादन से संबंधित है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन अक्सर एग्जाम्स में, नील क्रांति किससे संबंधित है? या नीली क्रांति कभी दिया जाता है, कभी नील क्रांति दिया जाता है, कभी ब्लू रिवोल्यूशन, इंग्लिश में ब्लू रिवोल्यूशन कहा जाता है। ओके, हिंदी में इसे नील क्रांति या नीली क्रांति। ये संबंधित है मछली उत्पादन से, झींगा मछली के उत्पादन से गुलाबी क्रांति संबंधित थी। जब कहा जाए नील क्रांति तब ये होगा मछली उत्पादन से। झींगा मछली एक टाइप्स होता है मछली का, तो वो गुलाबी क्रांति संबंधित होता है। ओके, क्वेश्चन में जो भी कंफ्यूजन हो यहाँ से दूर हो गया होगा आपका। क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन, अमृत क्रांति का संबंध किससे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, किससे है भाई अमृत क्रांति का संबंध? राइट आंसर है ऑप्शन सी, नदियों की जोड़ने की एक योजना है, ये पंडित जवाहरलाल नेहरू के समय में शुरू किया गया था। ठीक है, अमृत क्रांति, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, नदियों की जोड़ने की योजना है, नदी जोड़ने से संबंधित है। ठीक है, एक नदी को दूसरी नदी से कनेक्ट करना, ये इसका मकसद है। ओके, ताकि नदियों में बराबर पानी बहता रहे। हिमालय नदियाँ जो होती हैं उनको प्रायद्वीपीय नदियों तो पेनिनसुलर से उनको कनेक्ट करना, ठीक है, पेनिनसुलर रिवर्स, ताकि उनमें भी पानी बना रहे, या एक नदी से दूसरी नदी को क्या करना, कनेक्ट करना, ये कार्य है अमृत क्रांति का। क्वेश्चन नंबर है सोलह नंबर, गोल क्रांति किससे संबंधित है? राउंड रिवोल्यूशन, पढ़ लें आप क्वेश्चन अच्छे से और देख लें ऑप्शन आप, किससे संबंधित है राउंड रिवोल्यूशन? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, ये आलू उत्पादन से संबंधित है। ठीक है, किससे? प्रोडक्शन ऑफ द पोटैटोज, आलू उत्पादन से। क्वेश्चन है यहाँ पर सत्रह, सेवनटीन क्वेश्चन रीड now, भूरी क्रांति का संबंध किससे? With whom is the brown revolution related. अभी हमने बताया था ग्रे क्रांति, वो ये क्या है? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, भूरी क्रांति कहा जाता है इसे, ये देख लें ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ग्रे क्रांति में भी यही बात मेंशन थी, उर्वरक खाद उत्पादन, ठीक है, लेकिन जब भी आपसे स्पेशली पूछा जाए ब्राउन रिवोल्यूशन, इस तरह के ऑप्शन होंगे, ठीक है, तो ये आपका सही होगा उर्वरक उत्पादन। तो ध्यान रखना है, भूरी क्रांति जब इस तरह एग्जैक्टली पूछा जाए ब्राउन रिवोल्यूशन तो राइट आंसर होगा उर्वरक, ठीक है, फर्टिलाइजर से रिलेटेड होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर अठारह नंबर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम्स में।
ऐसे क्वेश्चन Nursing Exams में जीके में बहुत पूछे जाते हैं। पीली क्रांति किससे संबंधित है? With whom is the yellow revolution related. इसका जो बहुत मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर होता है ऑप्शन ए, तिलहन उत्पादन दिया जाता है हमेशा। क्या तिलहन उत्पादन से संबंधित है पीली क्रांति या येलो Revolution? ओके, इसके कई बार जनक से भी पूछे जाते हैं, इसके फादर कौन है पीली क्रांति के, तो आप ध्यान रखें सैम पित्रोदा है, ये लिख लें आप यहाँ से, इनको फादर कंसीडर किया जाता है पीली क्रांति का, सैम पित्रोदा। ये लिखा है यहाँ पर, लिख लें, हिंदी में लिख लें सैम पित्रोदा। इसको लॉन्च किया गया था उन्नीस सौ छियासी उन्नीस सौ सतासी में, इसलिए लॉन्च किया गया था ताकि जो खाने वाला ऑयल्स होता है ना, तिलहन मतलब होता है तिल या ऑयल का प्रोडक्शन करना जो खाने वाला होता है, स्पेशली जो सरसों का होता है, मस्टर्ड का, सी ये लिखा है sesame seeds and the achieved self reliance as known as the yellow revolution. ठीक है, पीली क्रांति का संबंध इसी से है, मतलब स्पेशली इसमें सरसों को कवर किया जाता है जिससे तिल निकाला, तेल निकाला जाता है। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ज़्यादा बात ना आए माइंड में तो इतनी ध्यान रखो, जो पीली क्रांति होती है येलो Revolution, ये तिलहन उत्पादन से संबंधित है। क्वेश्चन नाइनटीन पढ़ लें, बताएं आंसर। इंद्रधनुषी क्रांति किससे संबंधित है? ये ऑप्शन इसका जो राइट आंसर है ए, ये कृषि क्षेत्र में अत्यधिक उत्पादन से संबंधित है, रेनबो Revolution कहा जाता है। और कभी-कभी ध्यान दिया जाता है, ऑप्शन पे ध्यान देना कि ये पूछा जाता है संपूर्ण कृषि के विकास से संबंधित है, तो हाँ ये संपूर्ण कृषि के विकास से संबंधित है इंद्रधनुषी क्रांति। ठीक है, कृषि के सभी पहलुओं से संबंधित है ये। ये देख लें यहाँ, इंद्रधनुषी क्रांति का संबंध कृषि के संपूर्ण विकास क्षेत्र से है। ओके, यह सभी कृषि क्षेत्र में उत्पादन से संबंधित है इंद्रधनुषी क्रांति। ओके, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर ट्वेंटी, कुछ क्वेश्चन जो थे इनके अलावा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, नलकूपे के दो-, नलकूपों के द्वारा सिंचाई सर्वाधिक किस राज्य में होती है? In which state the irrigation done by the wells the most. According to option क्या है राइट आंसर? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, उत्तर प्रदेश, यूपी में सबसे ज़्यादा नलकूपों के द्वारा सिंचाई की जाती है। ओके, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नलकूप मतलब ट्यूब वेल्स के द्वारा, वेल्स मतलब कुआं होगा, ट्यूब वेल्स लिखोगे इसको, क्या ट्यूबवेल्स के द्वारा या नलकूपों के द्वारा जो सबसे ज़्यादा सिंचाई की जाती है उत्तर प्रदेश में। ये मोस्टली हर एक उत्तर प्रदेश के एग्जाम्स में कई बार रख दिया जाता है question. UP triple S C, P C S और भी लेखपाल और भी अदर एग्जाम्स में उत्तर प्रदेश की रखा जाता है कि किस राज्य में सबसे ज़्यादा नलकूपों से या ट्यूबवेल से सिंचाई होती है, तो उत्तर प्रदेश में होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन में पूछा गया भारत में नहरों द्वारा सिंचाई में कौन सा राज्य अग्रणी है? अग्रणी का मतलब सबसे आगे या सबसे ज़्यादा होती है। Which state is the leader in the irrigation through canals in India? तो नहरों के द्वारा जो सिंचाई सबसे ज़्यादा होती है ना वो पंजाब में होती है। ऑप्शन ए राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ ले, very very important question number twenty two, किस राज्य में सर्वाधिक कृषि क्षेत्र तालाबों द्वारा सिंचित होता है? मतलब किस राज्य में सबसे ज़्यादा जो सिंचाई की जाती है ना, तालाबों से की जाती है, पॉन्ड से की जाती है। Which state है the most agriculture area irrigated irrigated by the ponds, मतलब तालाबों के द्वारा सबसे ज़्यादा सिंचाई किस राज्य में की जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया एग्जाम्स में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, तमिलनाडु में की जाती है। जो तालाबों के द्वारा सिंचित राज्य है कृषि क्षेत्र, तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा सिंचाई तालाबों के माध्यम से की जाती है। ये राइट आंसर है इसका। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट थे सभी क्वेश्चन आपके लिए, कोई भी क्वेश्चन को आप इग्नोर ना करें क्योंकि एग्जाम्स में कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आ सकता है। ओके, और ये सभी क्वेश्चन कई बार रिपीट होते रहते हैं एग्जाम्स में, तो ये ना समझे कि एक क्वेश्चन पूछ लिया गया है तो नहीं आएगा एग्जाम्स में। किसी भी एग्जाम्स में कोई भी क्वेश्चन दोबारा पूछा जा सकता है। ओके, चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक करें, शेयर करें, अगर चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब करें। ओके, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स बताएं। Thanks for watching friend, thank you, bye bye.